बड़े बुजुर्गों द्वारा बताई गई सुन्दर्ता संबंदी ध्यान देने योग्य बहुत ही जरूरी बाते अपना कीमती समय निकाल कर जरूर सुने आपके बहुत काम आएंगे समक्ती तवचा हर किसी की खवाई सोती है तवचा हमारी सरीर का सबसे बड़ा अंग होती है ये अंत्रिक अंगों की सुरुक्षा करती है सरीर के तापमान को निरियंत्रिक करती है विटामिन डी के संसलेशन में मदद करती है तवचा की देखवाल हमारी रोज के जरूरी कामों में से एक काम होना चाहिए स्वस्त रहना, exercise और स्वस्त रहन सहन रोजाना में डीजिटेशन करना और प्रानायाम के साथ साथ रोज क्लिंजिंग, मॉस्चराइजिंग और दूफ से बचाव कुछ ऐसी चीजी हैं जिससे हमारी तवचा स्वस्त और उसमें चमक बरकरार रहेगी हलाकि आपको इन समस्याओं के लिए बजार में कई तरह की आपको दवाय मिल जाएगी लेकिन इनके लिए घरेलू उपाय भी मुझूद है घरेलू उपायों को एक फाइदा ये भी होता है कि इनसे साइड इफेक्ट की गुझाइस कम होती है लेकिन इस बात का ध्यान भी रखना बहुत ही जरूरी है कि घरेलू उपाय भी आप अपनी तवचा के मुताबित ही करे खास कर जब आपकी तवचा नाजुक और परतदार हो अगर आपकी तवचा परतदार है तो आपको बड़ा ध्यान रखना है तवचा से जुड़ी परेशानियों के लिए आसान और कुछ गरेलू उपाय मैं आपके लिए लेकर आई हूँ तो आईए देखते हैं पिमपल्स यदि आपको पिमपल है तो नंबर एक एलो बेरा में हल्दी मिला कर पेस्ट बना ले हल्दी में एंटि बैक्टिर्यल तत्त्त अफोते हैं वही एलो बेरा घाव को भी भरता है दो, नीम की पतियों को पीस कर पेस्ट बना ले, चेरे पर स्टीम लेने के बाद इस पेस्ट को लगा ले, नीम पिंपल को दूर करने में काफी ज़्यादा मदद करता है यदि आपकी तवचा पर एकनी है तो नमबर एक, एलोवेरा जेल, चंदन और संत्रे के छिलके की पाउडर को मिलाकर आप पेस्ट बना ले, इसे एकने जल्दी ही कम हो जाएंगे दो, टीट्री अउयल से दिन में दो बार एकने को साफ करें और रात को सोने से पहले उस पर एड़ा फेरिंग जेल लगाएं फटे होटों के लिए जितनी बार हो सके होटों पर घी या फिर मखन लगाएं और इसे चाटे नहीं, इससे होट जल्दी ही ठीक हो जाएंगे कोल्ड प्रेस नार्यल का तेल फटे होटों के लिए काफी फाइदेमन साबित होता है बादाम को पीस कर पेस्ट बना ले या फिर ताजे दूद की मलाई को दिन में दो सी तीन बार होटों पर लगाएं इससे होटों का रुखापन दूर हो जाता है अगर आपकी तवचा रुखी है तो नहाने से पहले बादाम के तेल से मालिश करें और फिर गुंगुने पानी से नहा ले द्यान रखे कि गरम पानी आपकी तवचा को और रुखा बना देता है इसलिए गुंगुने पानी से ही नहाई नहाने के बाद नमी के लिए एक अच्छा मॉस्चराइजर जरूर लगाएं तो बादाम के पेस्ट में मलाई मिलाकर इसे तवचा पर कुछ देर मसाज करें इसके बाद धोले और फोरण मॉस्चराइजर लगा ले साबुन का इस्तिमाल बंद कर दे क्योंकि ये तवचा को बहुत नुक्सान करती है गर्मी में अगर दाने हो गई हैं तो दानों पर दिन में दो बार नीम और हल्दी का पेस्ट लगाई ये दोनों एंटिसेप्टिक होते हैं दाने पैदा करने वाले किटानों को ये मारते हैं दो डेटोल और सैवलोन जैसी एंटिसेप्टिक चीजों का इस्तिमाल ना करें क्योंकि इससे इमाटाइटिस भी हो सकता है यदि आपको पिगमेंटेशन है तो उसके लिए आप ये करें नंबर एक पिसा हुआ पपीता दही और नीम्बू का रस सेव का रस ये सभी हलके से एसीडिक होते हैं ये तवचा की डेट परत उतारने के साथ पिगमेंटेशन को भी कम करते हैं दो, सोया या फिर काफी के पत्ते का पेस्ट भी पिगमेंटेशन को कम करने में बहुत मदद करता है दूफ में रंग गहरा हो जाना उसके लिए आप दही हल्दी और शेहत का पेस्ट बना कर लगा लें दही में लेक्टिक एसीड होता है जो बलीच का काम करता है वही हल्दी और शेहत भी एंटिसेप्टिक होते हैं तो इनका आप paste बना कर लगा ले, आपको फरक मैसूस होगा. अगर आपके रंग में काफी फरक मैसूस होगा. तो चोटे-चोटे उपाए हैं, जिनको करकर आप कर सकते हैं और अपनी तपका को निखार सकते हैं. तो देखिए, अगला उपाई देखते हैं, अगर आपका दूफ में रंग गहरा हो गया तो पत्ता गोबी के पल्प में विनेगर मिला कर लगाने से भी रंग ठीक हो जाता है, दूफ में जुलसना, इसके लिए सरीर का जो हिस्सा जुलसा है वहां बरफ लगा ले, बहुत सार पानी पिए, और दूफ में जाने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि दूफ से आपकी तवचा को नुकसान हो रहा है, दूफ आपकी तवचा को नुकसान दे रही है, इसलिए कोशिश करें कम से कम दूफ में जाएं, दो, चंदन या फिर नारियल का तेल भी तवचा को आर तो डॉक्टर को दिखाएं और तवच्छा की अनुसार ही आपको इलाज कराना चाहिए तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में बस इतना ही यह जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट फोक्स में लिखकर जरूर बताईएगा और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है त और शेर करना अपने दोस्तों फैमली के साथ बिल्कुल भी न भूले तकि वो भी इस यूजफुल जानकारी का लाब उठा सके और ऐसी किचन टिप्स और हेल्थ टिप्स देखने के लिए आप मेरी चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर ले साथ में बेल आइकन को भी दिखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद आपका दिन शुब हो अपना और अपनी फैमली का ध्यान रखिएगा स्वस्त रहिए खुश रहिए थैंक्स फोर बॉचिंग